दर्शकों, आज बुधवार है, भगवान गणेश का वार, तो आज कोई भी काम शुरू करें तो भगवान गणेश का नाम लेकर करें, सब मंगल ही मंगल होगा। और साथ ही में अपना राशिफल भी देखें तो आज हम आपको बताएंगे आपका राशिफल। और इसे बताने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं जाने माने ज्योतिषाचार्य पंडित मुकेश शास्त्री जी। बहुत बहुत स्वागत है पंडित जी।
जय श्री कृष्णा, जय माता की, जय Shri Hari। Very good morning to all.
तो दर्शकों, अगर आपकी कोई समस्या है और जानना चाहते हैं समाधान तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होता रहेगा। तो बिना देर किए शो की शुरुआत करते हैं और जान लेते हैं आपका आज का राशिफल।
Good luck tip कार्यक्रम के सभी दर्शकों के ऊपर भगवान श्री हरि का, माँ लक्ष्मी का, माँ बगलामुखी का आशीर्वाद और कृपा दृष्टि हमेशा बनी रहे। आप सभी का कल्याण हो। आइए जानते हैं कि कैसी रहेगी आज के दिन आपके ग्रहों की चाल, सितारों की चाल, क्या कहती है आज के दिन किस्मत आपकी। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए, अच्छा बनाने के लिए आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, इन सब पे चर्चा करेंगे। साथ ही जानेंगे आपको नौकरी, बिजनेस, एग्जाम्स, इन सब में मनचाही सफलता दिलाने वाला एक बहुत सरल सा उपाय। शुरुआत करते हैं आज के दैनिक राशिफल के साथ में। प्रथम जो राशि वह है मेष राशि। मेष राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, रुके हुए काम निपटाने के लिहाज से आज का दिन बहुत अच्छा है। जो भी पेंडिंग काम है आज वो फिनिश हो सकते हैं। नई रेस्पॉन्सिबिलिटीज, नई जिम्मेदारी, नया पद मिलने के योग बनते हैं। पैसों से जुड़े नए सौदे भी आप हो सकते हैं। आज के दिन की सफलता के लिए किसी पंडित जी से दाहिने हाथ में एक मोली कलावा बंधा लीजिएगा और उनको दक्षिणा भी दे दीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा। बात करते हैं वृषभ राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज विवादों और विवादित लोगों से दूर रहने का प्रयास कीजिएगा। फाइनेंशियल पोजीशन में बदलाव के योग बनते हैं। लंबे समय से रुका हुआ काम पूरा हो सकता है। आज के दिन की सफलता के लिए दूध पीकर थोड़ा सा पानी पीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा। बात करते हैं मिथुन राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज कोई बड़ा फैसला करने के लिहाज से दिन अच्छा है, लेकिन उससे पहले अच्छे से सोच विचार जरूर कर लीजिएगा। कुछ गलत फैसले होने की भी संभावना बन रही है। आज के दिन की सफलता के लिए पितरों की तस्वीर के समक्ष गुलाब का पुष्प अर्पण कीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा।
जी बिल्कुल, तो कोई भी फैसला लेने से पहले आप सोच विचार जरूर कर लीजिएगा। पंडित जी आगे भी राशियां जानेंगे, लेकिन उससे पहले कॉलर देवेंद्र जी जुड़ गए हैं पर्वतसर से और 17/8/1992 डेट ऑफ बर्थ बताते हैं, 10:21 का रात का समय बताते हैं। देवेंद्र जी बहुत बहुत स्वागत है, क्या समस्या है आपकी?
नमस्कार मैडम जी।
जय श्री कृष्णा।
जी नमस्ते।
जय कृष्णा पंडित जी।
बोलिए बेटा, जल्दी बोलिए सर।
सर मेरी समस्या है कि मैं अभी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहा हूँ, गवर्नमेंट जॉब मेरी लगी नहीं है।
ठीक है। शुक्र की महादशा आपको चल रही है, उसमें सूर्य का अंतर है। वैसे आपकी जन्म कुंडली बहुत अच्छी है, शनि स्वग्रही होकर बैठा है, निश्चित तौर पे आपके सरकारी नौकरी का योग बनता है। लेकिन आपके सरकारी नौकरी का जो योग बनता है वो बनता है सन 2019 में। 2019 के अंदर जो भी आप कंपटीशन देंगे या 2019 में जो भी आपके कंपटीशन का रिजल्ट आएगा उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। आपकी कुंडली के अंदर सूर्य स्वग्रही है, शनि स्वग्रही है, लेकिन वक्री है। लोहे का छल्ला मध्यमा उंगली में धारण कीजिए। आपका जन्म रेवती नक्षत्र का है, गणमूल नक्षत्र का। ग्रह अच्छे होने के बावजूद यदि सफलता प्राप्त नहीं होती तो उसके पीछे एक मूल कारण मूल नक्षत्रों में जन्म होना भी है। तो आप अपने माता पिता से पूछिएगा आपकी रेवती नामक नक्षत्र की उन्होंने शांति करवाई कि नहीं करवाई। यदि नहीं करवाई है तो योग्य आचार्य के निर्देशन में वो शांति अवश्य करवा लीजिएगा। बाकी आपकी जन्म कुंडली अच्छी और सफलता प्राप्त होगी।
जी पंडित जी, आगे मंजू जी का भी कॉल ले लेते हैं। चूरू से कॉल कर रही हैं, बेटे के लिए जाना चाहती हैं। 13 मई 1991 डेट ऑफ बर्थ बताती हैं और 12 बजे का ये रात का समय बताती हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है मंजू जी, क्या पूछना चाहती हैं बेटे के लिए?
वो समय उनका ना रात को 2:15 बजे का है, 13 मई का, मतलब सुबह 13 मई ना वो मॉर्निंग में।
जी जी जी, पूछिए।
हाँ, तो वो ना सीए कर रहा है, उसका सीए क्लियर नहीं हो रही, 2-3 साल से एग्जाम दे रहा है फिर रह जाता है। तो
देखिए मंजू जी, जहाँ तक बच्चे की जन्म कुंडली का सवाल है, दो चीज़ें इसमें हैं। पहला तो इसका अश्वनी नक्षत्र का जन्म है, गणमूल नक्षत्र का। वो बच्चे जिन जातकों की, बार बार मैं एक चीज़ आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से कहता हूँ कि जो गणमूल नक्षत्र में पैदा हुए बच्चे हैं, यदि उनकी विधि विधान पूर्वक पैदा होते ही 27वें दिन नक्षत्र की शांति नहीं हुई हो तो उसको करवा लेनी चाहिए, क्योंकि उसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट बच्चों की सफलताओं के ऊपर पड़ता है। तो आपने अश्विनी नक्षत्र की मूल शांति करवा ली थी तो अति उत्तम है, नहीं करवाई है तो योग्य आचार्य के निर्देशन में जब भी अश्विनी नक्षत्र आए उसकी मूल शांति अवश्य करवाइए। यदि आप चाहते हैं कि इसके पेपर में कोई रुकावट नहीं आए, फटाफट वो क्लियर हो जाए। सूर्य की महादशा इस बच्चे को चल रही है। अप्रैल 2019 के बाद में चंद्रमा की महादशा शुरू होगी, इसके जीवन का सर्वश्रेष्ठ समय। अगले वर्ष से इसके जितने भी पेपर हैं वो सब क्लियर होते चले जाएंगे, कहीं कोई चिंता की बात नहीं है। इसको बोलिए एक तो नियमित रूप से गणेश जी की आराधना हर बुधवार को अवश्य करे। बुधवार के दिन ही गौशाला जाए, हरी सब्जी, हरा पालक, हरा चारा गौ माता को खिलाए, सफलता इसके कदमों को चूमेगी।
जी, तो हम उम्मीद करते हैं मंजू जी जल्द ही आपका बेटा सीए बन जाएगा। उपाय पंडित जी ने आपको बता दिए हैं। आगे उषा जी का भी कॉल ले लेते हैं पंडित जी, ये कोटा से जुड़ गई हैं और बेटे हिमांशु के लिए ये जानना चाहती हैं। 27 सितंबर 1994 डेट ऑफ बर्थ बताती हैं और 9:10 का सुबह का समय बताती हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है उषा जी, क्या पूछना चाहती हैं?
मैम, मेरे बेटे ने बीटेक किया है वारंगल से, तेलंगाना वारंगल से, और अभी मतलब पिछले साल कर लिया था और गेट की तैयारी भी की थी, लेकिन हुआ नहीं उसका।
जी।
वो बिल्कुल मतलब घर में ही बैठा, उसका कोई भी काम सही से नहीं बन पा रहा है और जॉब करना चाह रहा है, तो उसको गवर्नमेंट जॉब कब तक मिल पाएगी?
देखिए, आपने जो बच्चे की जन्म कुंडली भेजी है 27 सितंबर 1994 सुबह 9:10। पहली चीज़ तो यह है कि इसकी कुंडली में सरकारी नौकरी का योग नहीं बनता है, तो आप गवर्नमेंट कंपटीशन की तैयारी करने की बजाय, उसमें समय ख़त्म वेस्ट करने की बजाय कुछ दूसरा प्लान करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस बच्चे की जन्म कुंडली में विदेश में रहने के योग बनते हैं, आउट ऑफ इंडिया इसके सेटलमेंट का योग बनता है। यदि कोई ऐसी नौकरी जो कि फॉरेन से संबंधित हो वो इसको मिलती है तो तुरंत प्रभाव से इसको प्राइवेट सेक्टर में चला जाना चाहिए। गुरु की महादशा इसको चल रही है, गुरु की महादशा और शनि का अंतर। कुंडली में किसी तरह का वैसे दोष नहीं है। शनि इसकी जन्म कुंडली के अंदर स्वग्रही होकर बैठा और अभी अच्छा समय है। 2019 इस साल के अंत तक और 2019 की शुरुआत में इसकी अच्छी प्राइवेट जॉब लग सकती है और काफ़ी आगे ये बच्चा राइज करेगा। कभी कभी कुछ लोगों की शुरुआत देर से होती है, लेकिन चूंकि मंगल नीच का वो भी कर्म क्षेत्र में बैठा है, इस वजह से नौकरी के अंदर सफलता प्राप्त नहीं हो रही है। मंगलवार को हनुमान जी की आराधना करें, सुंदरकांड का पाठ करें, सरसों के तेल का दीपक जलाकर, और उसके साथ में एक सफ़ेद मूंगा 5.25 या 6.25 रत्ती का चांदी में अनामिका उंगली में धारण करवा दीजिए।
जी उषा जी, मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती है, तो बेटे को जल्दी से अच्छी नौकरी मिलेगी, सफलता मिल जाएगी। आगे पंडित जी उषा जी ही जुड़ गई हैं, चूरू से जुड़ी हैं ये और बेटे के लिए जानना चाहती हैं। 21/11/1990 डेट ऑफ बर्थ बताती हैं और 12:45 का रात का समय बताती हैं। बहुत बहुत स्वागत है उषा जी, क्या पूछना चाहती हैं?
ये पूछना चाह रहे हैं कि बेटा है वो राजनीति में है, मतलब प्रवेश कर चुका और वो बढ़िया है वैसे, पर उसको सफलता टिकट मिलना, एमएलए की टिकट की कोशिश में है।
21 की रात का जन्म है, कैसे?
हाँ साहब।
21 की रात का जन्म है।
हाँ जी।
देखिए ऐसा है, जहां तक आपके बच्चे की जन्म कुंडली का सवाल है, राजनीति के हिसाब से अगर हम बात करते हैं, इस बच्चे की जन्म कुंडली के अंदर दो समस्याएं हैं। पहली चीज़ तो यह है कि मंगल की महादशा इसको अभी अक्टूबर 2018 को ख़त्म होने वाली है। इसी वर्ष अक्टूबर 2018 में मंगल की महादशा खत्म होकर 18 साल की राहु की महादशा शुरू हो रही है। राहु जब चढ़ता है दिमाग से तो बड़ा हैरान परेशान करता है। राजनीति के क्षेत्र में आने वाले समय में सफलता प्राप्त करने के लिए कठोर मेहनत करने की आवश्यकता पड़ेगी, भारी मेहनत करने की आवश्यकता पड़ेगी। उसके पश्चात ही जो है वो राजनीति के क्षेत्र में सफलता मिल सकती है।
विष योग इनकी जन्म कुंडली में है, शनि और चंद्रमा। तो शनि और चंद्रमा विष योग जो है वो भी राजनीति में उत्थान की तरफ जाने से रोकता है। योग्य आचार्य के निर्देशन के अंदर विष योग की शांति करवाइए। सावन का महीना चल रहा है, उनको बोलिए कि इस सावन के महीने में जितना संभव हो सके चांदी के जो चांद होते हैं वो शिवलिंग के ऊपर अभिषेक के साथ चढ़ाने हैं। बाकी माता रानी सब अच्छा करेगी। हमारा शुभ आशीर्वाद बच्चे के साथ।
जी, तो आगे बढ़ते हैं पंडित जी, रिया जी का भी कॉल ले लेते हैं। राजगढ़ से जुड़ गई हैं, बहन के लिए जानना चाहती हैं। 26/9/1995 डेट ऑफ बर्थ बताती हैं और 12:40 का दोपहर का समय बताती हैं। रिया जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, और बहन के लिए क्या जानना चाहती हैं आप?
जय श्री कृष्ण पंडित जी। पंडित जी मुझे उसकी मैरिज और जॉब रिलेटेड पूछना है।
जय श्री कृष्णा बेटा। देखिए बेटा, जहाँ तक इसके विवाह का सवाल है, गुरु की महादशा इसको चल रही है और गुरु का अंतर ही उसके अंदर चल रहा है। विवाह का योग इसका बनता है अगले वर्ष 2019 में, अक्टूबर 2019 के पश्चात में इसका विवाह का योग बनेगा, साल भर बाद। इस बच्चे की जन्म कुंडली में सूर्य, बुध, चंद्रमा, शुक्र चार ग्रह एक साथ नौकरी के घर में बैठे, लेकिन वहां जो बुध उच्च का है वो अस्त है। यदि आप सरकारी नौकरी में इस बच्ची को सफलता प्राप्त करनी है, तुरंत प्रभाव से एक पन्ना रत्न धारण करें सीधे हाथ में, सबसे छोटी उंगली के अंदर। हरे कपड़े खूब पहने, हरी सब्जी खूब खाए, वजन के बराबर गुड़ का दान गौशाला के अंदर करें। अगर आने वाले समय में कंपटीशन की तैयारी करती है तो निश्चित तौर पे इसका सरकारी नौकरी में सिलेक्शन हो सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। वजन के बराबर गुड़ का दान अभी सावन के महीने में ही करवा दीजिएगा। शुक्र नीच का है, इसलिए कभी भी डायमंड भूल के भी नहीं पहने। छोटी बच्चियों को 10 वर्ष से कम की कन्याओं को हर शुक्रवार को कुछ न कुछ गिफ्ट देना है। 27 शुक्रवार तक ये करवाइएगा, सब कुछ अच्छा रहे।
जी रिया जी उपाय बता दिए हैं, वो कीजिएगा, आपको ज़रूर फायदा होगा। गीत का कॉल ले लेते हैं। गीत जी हमारे साथ जयपुर से जुड़ी हैं। पंडित जी बेटे मनीष के लिए जानना चाहती हैं। 18 मई 1983 डेट ऑफ बर्थ बताती हैं और 9:45 का सुबह का समय बताती हैं। गीत जी बहुत बहुत स्वागत है, बेटे के लिए क्या जानना चाहती हैं?
जय कृष्णा जी पंडित जी।
जय श्री कृष्णा बेटा।
बेटा मैं अपने बेटे के बारे में पूछना चाहती हूँ कि इस बेटे का जो है तो काम सही नहीं लग पा रहा, कहीं पर लग कर के काम नहीं करता और थोड़ी सी ये ड्रिंक भी ज़्यादा करता है, शादीशुदा है, बेटी है 3, इसके लिए।
देखिए बेटा, जहां तक आपके बच्चे की जन्म कुंडली का सवाल है, ये बच्चा एक खराब दौर में से गुजर रहा है। शुक्र की महादशा, राहु का अंतर। राहु ये पीरियड वैसे तो चलेगा 2020 दिसंबर तक, अभी बहुत समय है, 1.5-2 साल का समय बाकी है। Rahu it's behave like a snake, सांप जैसे चलता है, टेढ़ा चलता है। राहु इसके द्वादश भाव में बैठा हुआ है। जब द्वादश भाव में राहु बैठता है तो व्यर्थ का अपमान, अपयश, कोर्ट कचहरी सब करवाता है, गलत संगत के अंदर भी डलवा देता है, कामों में रुकावट लेके आता है। वही एक मुख्य कारण है इसकी जीवन में असफलता प्राप्त करने का। बाकी इसकी कुंडली बहुत अच्छी, शनि उच्च का होके बैठा है, साथ में सूर्य और मंगल दोनों प्रॉफिट हाउस में बैठे हैं, इसकी कुंडली में कोई कमी नहीं, बस एक खराब दौर में से गुजरने के कारण जो है उस वजह से इसकी बुद्धि भी भ्रमित हो रही है। रविवार को भैरव मंदिर में दर्शन करें, दाल की कचौरी, दही मरती वहां पे चढ़ाएं। हो सके तो भैरव मंदिर के अंदर चौमुखा सरसों के तेल का दीपक भी जलाएं। निश्चित तौर पर इस बच्चे के जीवन के अंदर थोड़ी स्टेबिलिटी आना शुरू होगी।
जी, विशाल जी का भी कॉल ले लेते हैं पंडित जी, किशनगढ़ से ये जुड़ गए हैं। 29/10/1993 डेट ऑफ बर्थ बताते हैं और 10:17 का रात का समय बताते हैं।
29/10/93 समय
जी, 10:17 रात का।
रात का।
जी विशाल जी, बहुत बहुत स्वागत है, पूछिए अपना प्रश्न।
जय श्री कृष्णा।
जय श्री कृष्णा।
मैं पूछना चाहता हूँ मेरी सरकारी नौकरी लगेगी या नहीं लगेगी?
देखिए बेटा, आपको शुक्र की महादशा चल रही है 19 साल की। जनवरी 2019 में शुक्र की 19 साल की महादशा पूरी होने जा रही है। उसके बाद में सूर्य की महादशा शुरू होगी। शुक्र आपकी जन्म कुंडली के अंदर नीच का है, इसलिए पिछले 20 वर्षों से, 18 वर्षों से अगर देखें, 19 वर्षों से आपके जीवन के अंदर काफ़ी इस शुक्र ने उतार चढ़ाव किया, संघर्ष करवाया। इसके बाद सूर्य की महादशा शुरू होने वाली है और सूर्य भी आपकी कुंडली में नीच का है। आपकी कुंडली में सरकारी नौकरी का योग बनता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। आपको मेहनत करनी चाहिए, दो चीजें करवानी है। एक तो अश्वनी नक्षत्र का जन्म है गंडमूल का, उसकी आप शांति करवाइए, उसके साथ में ग्रह शांति करवाइएगा जो शुक्र नीच का है, जो सूर्य नीच का है। हर शुक्रवार को कन्याओं को कुछ ना कुछ गिफ्ट दें, माताजी के मंदिर में दर्शन करें। एक तांबे का कड़ा सीधा हाथ में धारण करें, सूर्य भगवान को नियमित रूप से जल का अर्घ प्रदान करें। बाकी सन 2019 आपकी लाइफ का टर्निंग ईयर साबित होगा, उसके अंदर आपको नौकरी मिलने के पूरे पूरे योग हैं।
जी, तो दर्शकों, आपकी परेशानियों के हल तो हम जान ही रहे हैं, साथ ही आपका आज का राशिफल भी लेकर आए हैं। कर्क सिंह कन्या, आपके लिए भी जान लेते हैं, आपका राशिफल क्या कहता है आज का।
बात करते हैं कर्क राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज अपनी बोली के ऊपर, अपनी जुबान के ऊपर अगर आपने कंट्रोल नहीं किया तो बातचीत में कोई बड़ी गलतफहमी पैदा हो सकती है और वो गलतफहमी आपके लिए बड़ी परेशानी का कारण भी बन सकती है। आज के दिन की सफलता के लिए धनिया पाउडर और मिश्री मिलाकर खाइएगा, दिन अच्छा गुजरेगा। बात करते हैं सिंह राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, किसी भी काम में आज बहुत ज़्यादा जल्दबाजी मत कीजिएगा और ना ही किसी की बात का आज आपको उल्टा जवाब देना है। ये दोनों ही बातें आज आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। आज के दिन की सफलता के लिए छोटे बच्चों को अंगूर के फलों का दान कीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा। बात करते हैं कन्या राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, समय पैसा आज दोनों नहीं गंवाना है, बचिएगा। सोच विचार करके ध्यान से की गई तैयारी आज आपके लिए फलदायक रहेगी। वर्किंग सेक्टर में काम के ऊपर अपना फोकस बनाए रखिएगा। आज के दिन की सफलता के लिए चंदन का तिलक लगाइएगा, दिन अच्छा गुजरेगा।
जी, तो दिन को सफल बनाने के लिए क्या कुछ करना है ये आप जान रहे हैं। आगे की राशियों की भी बात करेंगे और आपकी समस्याओं के समाधान भी जानेंगे, लेकिन यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, आप कहीं मत जाइएगा।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दर्शकों, ब्रेक से पहले हमने 6 राशियों की बात कर ली थी और जान लिया था कि आपको आज के दिन को शुभ बनाने के लिए क्या करना है। चलिए तुला, वृश्चिक, धनु आपके बारे में भी जान लेते हैं। आपका राशिफल क्या कहता है आज का?
बात करते हैं तुला राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज समय का सदुपयोग कीजिएगा, भविष्य की प्लानिंग कीजिएगा, पॉजिटिव सोच रखिएगा, सेहत का ध्यान रखिएगा। आज के दिन की सफलता के लिए हरे मूंग भगवान गणेश जी को अर्पण करके दिन की शुरुआत कीजिएगा। बात करते हैं वृश्चिक राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज बदलती हुई परिस्थितियों के साथ अपने आप को बदलने का प्रयास कीजिएगा। थोड़ी सी निराशा आज जरूर हो सकती है, हिम्मत मत हारिएगा। आज के दिन की सफलता के लिए पक्षियों को दाना खिलाइएगा। बात करते हैं धनु राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आपके लिए दिन सामान्य रहेगा। बिजनेस सेक्टर में, वर्किंग सेक्टर में आज दिन में कोई बहुत ज़्यादा खास नहीं है। नया निवेश मत कीजिएगा और अपने आप की तुलना दूसरों से मत कीजिएगा। पूर्व दिशा में अपने इष्ट देव को दीपक लगाइएगा, दीपक में कुमकुम डाल दीजिएगा और पास में लाल पुष्प रख दीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा।
जी, तो दिन को सफल बनाने के लिए क्या करना है ये जान लिया। आगे आपकी समस्याओं के समाधान जानते हैं। दीक्षा जी जुड़ गई हैं पंडित जी सूरतगढ़ से। दीक्षा जी बहुत बहुत स्वागत है। डेट ऑफ बर्थ और समय बताएं।
13/11/95।
जी, और समय?
मैम समय तो नहीं बताया।
जी, प्रश्न पूछिए अपना दीक्षा जी।
मैम मेरे शादी के 3 साल 4 साल हो गए, बच्चे नहीं हैं।
देखिए बेटा, जहाँ तक ये आपकी जन्म कुंडली का सवाल है, इसमें सिर्फ आपकी कुंडली नहीं, आपके पति की कुंडली की डिटेल भी चाहिए होती है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हमेशा जो योग है वो पत्नी की कुंडली से ही देखा जाए। पत्नी की कुंडली में योग हो और पति की कुंडली में योग नहीं हो तो कैसे संतान हो सकती है। इसलिए अगर बेटर होता अगर आप उनकी अपने पति की डिटेल भी आगे जब भी आप कॉल करें तो दोनों की डिटेल टाइम आप हमें अवश्य बताइएगा। जो आपने तारीख बताई उस तारीख के हिसाब से आपको एक तो पितरों के नाम का शुद्ध देशी घी का दीपक अपने पानी का मटका जहाँ रसोई में भरते हैं वहाँ पर अवश्य लगाएं। सूर्य चूंकि आपकी नीच का है जो कि वंश वृद्धि को रोकता है, संतान सुख को रोकता है, सूर्य भगवान को नियमित रूप से जल का अर्घ प्रदान करें। रविवार का फास्ट रखें, अलूना रविवार को नमक आपको नहीं खाना है। उसके साथ में एक बहुत सरल उपाय है, जब गौ माता अपने संतान को, अपने बछड़े को, बछड़ी को दूध पिला रही हो, उस वक्त आपको गौ माता की परिक्रमा करनी है और ये प्रार्थना करनी है कि हे गौ माता, जिस प्रकार आप अपनी संतान को लाड़ लड़ा रही हैं, दूध पिला रही है, ठीक उसी तरह का सौभाग्य मुझे भी प्रदान कीजिए। कम से कम 40 दिन अगर आप परिक्रमा कर सकें तो निश्चित तौर पर बहुत जल्दी आपकी जो गोद है वो संतान के किलकारियों से गूंजेगी।
जी, आपको सरल से उपाय दीक्षा जी पंडित जी ने बता दिए हैं। साथ ही अगली बार आप जब कॉल करें तो अपने पति का डेट ऑफ बर्थ भी साथ में दे दें। आगे बढ़ते हैं, मकर, कुंभ और मीन आपके लिए जान लेते हैं आपका राशिफल क्या कहता है आज का।
बात करते हैं मकर राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज का दिन आपके लिए यादगार बन सकता है।
किसी बड़ी परेशानी का समाधान आज आपको मिल सकता है। ऐसे काम पूरे हो सकते हैं जिनके बारे में आप पिछले कई दिनों से प्लानिंग कर रहे थे। आज के दिन की सफलता के लिए वृद्धाश्रम में जाइएगा और जो भी ज़रूरतमंद हो, दवाइयाँ जैसे चाहिए हो तो दवाइयों का दान कीजिएगा। बात करते हैं कुंभ राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज अपने आप को कमज़ोर मत समझिएगा। गलत समय गलत स्थान पर आज आपको अपनी कैपेबिलिटी, एपेबिलिटी, उत्साह नहीं दिखाना है। आज के दिन की सफलता के लिए किसी मंदिर या धर्म स्थान पर निःशुल्क सेवा कीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा। अंतिम जो राशि वो है मीन राशि। पिछले दिनों की मेहनत से आपको किस्मत का साथ मिल सकता है, काम भी पूरे हो सकते हैं। नौकरी, बिजनेस और करियर के मैटर्स में आगे बढ़ने का समय है। आज के दिन की सफलता के लिए पीपल के पेड़ के नीचे तिल्ली के तेल का दीपक लगाइएगा, दिन अच्छा गुजरेगा।
जी, तो तिल्ली के तेल का दीपक लगाइएगा। मीन राशि आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है दिन। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पावर मंत्र जान लेते हैं।
दोस्तों, किसी भी शुभ कार्य का शुभारंभ भगवान श्री गणेश के नाम से होता है। बच्चों को अगर हमें एजुकेशन के लिए भेजना है, विद्या अध्ययन के लिए स्कूल भेजते समय उनकी स्लेट पर सबसे पहले श्रीगणेशाय नमः ही लिखा हुआ होता है। व्यापारी जब अपने खाते बनाता है तो उस पर भी श्रीगणेशाय नमः लिखता है। तो विद्या के देवता, रिद्धि सिद्धि के देवता भगवान श्री गणेश जी महाराज के प्रति श्रद्धा और विनम्रता रखकर हर तरह का सुख पाया जा सकता है। विद्या से हमें ज्ञान मिलता है, बुद्धि मिलती है और बुद्धि से हमें संपत्ति मिलती है। हमारे जीवन की आधारशिला जो है वो विद्या है, बुद्धि है और उन सबके देवता कौन है? भगवान श्री गणेश जी महाराज। कहते हैं विद्या ही जीवन की पहली संपत्ति है। विद्या का आधार बुद्धि है जो दिमाग में रहती है। और गणेश जी महाराज रिद्धि सिद्धि बुद्धि शुभ लाभ के पिता हैं, देवता हैं। गणेश जी महाराज के शरीर में हाथी का सिर बुद्धि को, कर्म और शक्ति का प्रतीक माना जाता है। सिर से जुड़ी सूंड बताती है कि बुद्धि, कर्म और शक्ति में तालमेल होना चाहिए, बैलेंस होना चाहिए, सामंजस्य होना चाहिए। इन तीनों में सामंजस्य हो तभी हमें इस संसार में सफलता मिलती है। तो अगर आपको भी बुद्धि के बल पर सफलता पानी है लेकिन सफलता की राह में रुकावट आ रही हो तो उसे एक सिंपल उपाय से आप दूर कर सकते हैं। आइए जानते हैं आपको नौकरी, व्यापार, एग्जाम्स में मनचाही सफलता दिलाने वाला एक सरल उपाय। बुधवार को सुबह स्नान करके नित्य कर्मों से निवृत्त होने के पश्चात घर के मंदिर में या श्री गणेश मंदिर में एक पान के पत्ते पर सिंदूर में घी मिलाकर या कुमकुम से रंगे चावल से स्वस्तिक बनाइए उस पर गणपति स्वरूप कलावे यानी नाड़े से लिपटी हुई सुपारी स्थापित करें। श्री गणेश मूर्ति या स्वरूप की पूजा कीजिए। चावल, पुष्प, वस्त्र, रोली, पूजन सामग्री के साथ एक मंत्र जो मैं आपको बताने जा रहा हूं उसके साथ दुर्वा अर्पण करें। ओम गंगणपते नमः, ओम गंगणपते नमः या श्री गणेशाय नमः, श्री गणेशाय नमः, इस मंत्र के साथ चढ़ा सकते हैं। गणेश जी को मोदक का भोग लगाइए। आखिर में देशी घी का दीपक जलाकर आरती करें। श्री गणेश की विशेष दुर्वा मंत्र के साथ पूजा सभी संकटों को, सभी बाधाओं को दूर करके आपके जीवन में आपको अपार सुख और सफलता प्रदान करती है।
जी, तो बहुत सरल मंत्र पंडित जी ने आपको बताया है, आज से ही इसका जाप शुरू कर दीजिए। उम्मीद करते हैं दोस्तों हमारा ये कार्यक्रम आप सभी को पसंद आया होगा। पंडित जी हमारे स्टूडियो में आने के लिए, दर्शकों की समस्याएं सुलझाने के लिए और आज का राशिफल बताने के लिए बहुत शुक्रिया।
आप सभी का आज का दिन मंगलमय हो, शुभ हो। जय श्री कृष्णा, जय माता की, जय श्री।
तो अगर आपकी भी कोई समस्या है और जानना चाहते हैं समाधान तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है goodlucktips@firstindianews.com। आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।